ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
देवतुल्य आयो मैं शक्ति। आज स्वाध्याय चिंतन के हमारा क्रमांक है 833, दिन शुक्रवार, तारीख 12-Jan-2024। और आज हमारे बीच में है आदरणीय श्री एन के नेब साहब, जो retired Additional Commissioner Income Tax है। आपका जो विषय है वो है संतुलित जीवन कैसे जिए, भाग 37। इससे पूर्व भी भाग 36 ले चुके हैं। और आज हमारा क्योंकि 12 जनवरी 2024 स्वामी विवेकानंद जी का आज हमारा जन्म, जन्मदिन है, और उस उपलक्ष्य में उनके जीवन को लेते हुए किस प्रकार से हम अपने जीवन को संतुलित बनाएं, ये आदरणीय एन के नेब साहब इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। आदरणीय नेब।
बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय नवीन शुक्ला जी, आदरणीय अशोक कुमार सेठी साहब और कैमरे के पीछे सुषमा भाभी जी और माता जी, सबको मेरा प्रणाम। आज के उद्बोधन का प्रारंभ करने से पहले माँ गायत्री का स्मरण, जिनसे वाणी को शक्ति मिलती है, मन को ताकत मिलती है, धीरज मिलता है, धैर्य मिलता है, भाव मिलते हैं, शब्द मिलते हैं, विचार मिलते हैं। ओम भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। जय मां अम्बे, जय जगदम्बे। वाणी को शक्ति प्रदान कर। How to balance your life. जिंदगी में किस तरीके से संतुलन लाया जाए, इस पे बहुत लोगों ने बहुत कुछ कहा, लेकिन आज एक विशेष दिवस है, राष्ट्रीय युवा दिवस, नेशनल यूथ डे। और ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन हमारे स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ था। स्वामी विवेकानंद जी का जन्म 12 जनवरी सन 1863 को हुआ था।
लगभग 160 साल हो गए। 160वीं जयंती है उनके। और उनका बहुत छोटा जीवन रहा, सिर्फ वो 39 इयर्स तक ही उनका जीवन काल रहा। और 4 जुलाई 1902 को उन्होंने ये देह त्याग की। और जिस वक्त शरीर को त्यागा उस वक्त भी वो ध्यान की मुद्रा में ही थे। सुबेरे 2 घंटे का ध्यान लगाया था और ध्यान के साथ ही उन्होंने शरीर का त्याग किया। जीवन अल्पकालिक था, लेकिन जीवन बहुत बड़ा था, इतना बड़ा कि आज तक वो जीवित हैं। आज भी सब हमारे युवाओं के हृदय में जीवित हैं, हमारे देश के कण कण में जीवित हैं, हमारे विचारों में जीवित हैं, हमारी संस्कृति में जीवित हैं, हमारे धर्म में जीवित हैं, हमारे वाणी में जीवित हैं। तो ये कहना कि वो बहुत अल्प समय तक रहे, जब हम उनकी इस बात को सुनते हैं तो इस बात को सोचते हैं कि आज भी वो जीवित हैं, तो लगता है कि वो ऐसे लोग कभी काल कबलित नहीं होते, कभी इस दुनिया को छोड़ के नहीं जाते। वो उनकी आत्मा शरीर छोड़ के चला जाता है, लेकिन वो उनकी आत्मा और उनका विचार हमेशा हमको प्रेरणा देते रहते। जो काम शायद यहाँ पर लाखों करोड़ों लोग शरीर के रहते हुए नहीं कर पाते, वो काम उनके बिना शरीर के भी आज भी हो रहा है। तो हमारे विचारों में, हमारी वाणी में, हमारे संस्कारों में, हमारी संस्कृति में, हमारे धर्म में, हमारे सोच में स्वामी विवेकानंद जी आज भी जीवित हैं और हम उनका सम्मान करते हैं, उनको प्रणाम करते हैं। स्वामी विवेकानंद जी का जो बचपन का नाम था, मैं उनके जीवन परिचय तो नहीं बताऊंगा कि एक बार पहले इस पे काफी विषय पे कहा जा चुका है उनके पूरी जीवनी के बारे में इसी प्लेटफॉर्म पे। मैं खाली एक छोटा सा रेफरेंस के लिए कहूंगा, पहले उनका नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। वो एक बंगाली कायस्थ परिवार से थे। उनके पिताजी का नाम था विश्वनाथ दत्त और उनके माताजी का नाम था भुवनेश्वरी। उस 9 भाई बहन थे। लेकिन खेतरी के महाराजा अजीत सिंह ने उनको स्वामी विवेकानंद का नाम दिया। और ये नाम क्यों पड़ा, स्वामी की उपाधि क्यों मिली? स्वामी मतलब जीत लिया हो, संसार को जीत लिया हो, स्वामी जिसने अपने आप को जीत लिया हो, यार सभी इंद्रियों को जीत लिया हो, वही स्वामी हो सकता है। हर किसी में स्वामी होने की कुव्वत नहीं होती, ताकत नहीं होती।
और इसकी शुरुआत हुई थी जब उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में अपना पहला भाषण दिया था विश्व धर्म संसद में। जब कोई आदमी महान हो जाता, बड़ा हो जाता है, उसकी पहचान हो जाती तो उनके साथ कई कथाएँ भी जुड़ जाती हैं। कहा जाता है कि जब वो धर्म संसद की तैयारी कर रहे थे तो उन्होंने माँ शारदा से जाने की अनुमति मांगी कि मैं अमेरिका जाना चाहता हूँ अपने धर्म के प्रचार के लिए, हिंदुत्व के प्रचार के लिए। माँ शारदा ने कहा, ठीक है, कल आना। अगले दिन वो फिर पहुँचे, उस माँ शारदा रसोई में थी, खाना बना रही थी। जब विवेकानंद जी उनके सामने फिर पहुँचे और कहा, माँ, आपने मेरी परीक्षा लेनी थी कि मैं इस काबिल हूँ या नहीं कि मैं अमेरिका जा सकूँ, मैं आ गया हूँ। तो माँ शारदा ने खाना बनाते हुए खाली उनसे ये कहा कि जो सामने चाकू पड़ा हुआ है उठा के दे देना। स्वामी विवेकानंद जी ने जो चाकू में जिधर धार होती है, यानी इधर लोहा होता है, पत्ती होती है, जिससे काटा जाता है, उस तरफ़ से चाकू पकड़ के उनको हत्थे वाली साइड से उनकी तरफ़ बढ़ा दिया। माँ शारदा ने जैसे ही चाकू पकड़ा, उन्होंने कहा, जाओ, तुम इस काबिल हो कि तुम धर्म पर प्रचार कर सको, तुम्हें आज्ञा है। विवेकानंद जी को थोड़ा आश्चर्य हुआ। कहते, माँ, आपने तो परीक्षा लेनी थी, आपने एकदम से कह दिया मैं इस काबिल हूँ। उन्होंने कहा, हाँ, क्योंकि जिस तरीके से तुमने मुझे चाकू पकड़ाया है, तुमने नोक अपनी तरफ़ रखी है, धार अपनी तरफ़ रखी, मुझे हत्था दिया ताकि मेरे को तकलीफ़ ना हो, अगर कोई तकलीफ़ हो तो तुमको हो। तो जो व्यक्ति ऐसे विचार रखता है, जिसकी ऐसे संस्कार हैं, वो तकलीफ़ खुद ले सकता है, खुद अपने ऊपर झेल सकता है और दूसरों को तकलीफ़ नहीं देना चाहता, वो हर तरह से धर्म के प्रचार के काबिल है, इसलिए तुम्हें आज्ञा है। वो गए विश्व धर्म संसद में, जब समय से लगभग समाप्त हो रहा था, इनका समय आया तो इनको सिर्फ़ दो मिनट का समय दिया गया था। जब दो मिनट के लिए बोलने के लिए गए तो इनका जो प्रथम लाइन थी, जो कि अब एक स्लोगन बन गया है विश्व युवा दिवस का या राष्ट्रीय युवा दिवस का, नेशनल यूथ डे का, उनके नाम से जो चल रहा है, My American sisters and brothers या my sisters and brothers of America, मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। जैसे उन्होंने ये बोला तो कहते हैं कि लोगों ने तालियाँ बजानी शुरू की। पहले कुछ लोगों ने तालियाँ बजाई, उसके बाद पूरा हाल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। और वो दो मिनट तक कहाँ निकल गए किसी को पता नहीं लगा। दो मिनट से कहीं ज़्यादा समय तक, चार पाँच छह मिनट तक तालियाँ ही बजती रही। ऐसा क्या था इन शब्दों में, इस वाक्य में ऐसा क्या था? ये किस चीज़ पे निर्धारित होता है कि किसी ने इन्हीं शब्दों को कहा और इन शब्दों के बाद उनका ऐसा असर हुआ कि पूरे हाल में तालियों की गड़गड़ाहट होने लगी। मैं बहुत विचार करता हूँ इस पे। इसके पहले लोग आए हुए होंगे, उन्होंने वहाँ की संस्कृति के हिसाब से, वहाँ के संस्कारों के हिसाब से कहा होगा, लेडीज़ एंड जेंटलमैन कहा होगा, या और भी ऐसी बातें, क्योंकि इनके कहने के पीछे जब हम सोचते हैं क्या रहा होगा या क्या था, सिस्टर्स एंड ब्रदर्स जब कहते हैं, एक होता है कि आपने सिर्फ़ संबोधन किया है, उसको लोग संबोधन की तरह लेते हैं कि यहाँ किसी संबोधन का प्रारंभ है, इन्होंने किया है। लेकिन जब स्वामी विवेकानंद जी कहा sisters and brothers of America, उसके पीछे उनकी सच्चाई छुपी हुई थी। उनके उन शब्दों के पीछे उनके आचरण की प्रवृत्ति छुपी हुई थी। उनके उन शब्दों के पीछे उनका पूरे चरित्र की शक्ति थी, पूरी ताकत थी। उन शब्दों में सच्चाई थी और वो वहाँ के सुनने वालों के सीधे हृदय में पहुँचे। हृदय में जब पहुँचे तो उन्होंने उनके साथ एकात्मकता बनाई। जब ब्रदर्स एंड सिस्टर या सिस्टर्स ब्रदर्स कहा तो वहाँ के लोगों ने महसूस किया कि हमारे बीच का ये एकात्मकता, उनके कहने का यह असर हुआ कि लोगों ने यह महसूस किया कि हम सब लोग एक ही हैं, हम में कोई पराया नहीं है। हम लोग यहाँ हॉल में जितने भी लोग बैठे हुए हैं सब एक दूसरे के कहीं ना कहीं संबंधी हैं, भाई हैं, बहन हैं, एक दूसरे के लिए परस्पर रिस्पेक्ट रखते हैं, एक दूसरे के प्रति हमारा कोई ना कोई रिश्ता है। उनके एक ही सेंटेंस ने हॉल में बैठे हुए जितने भी लोग थे सबके बीच में एक रिश्ता बाँध दिया, और उस रिश्ते के नशे में ही, उस रिश्ते के वशीभूत होकर, उस रिश्ते की शक्ति से ही सब लोग खड़े होकर तालियाँ बजाने, सब लोग एक दूसरे से जुड़ गए। स्वामी जी के साथ तो जुड़े जुड़े, आपस में भी जुड़ गए। ये होती है ताकत, ये होती है शक्ति।
उनके उसी भाषण के बाद, उनके उसी उद्बोधन के बाद बहुत प्रसिद्ध हो गए। अगले दिन अखबारों में निकला कि उनके पीछे कोई डिवाइन ताकत थी। उनकी ओरेटरी कोई सिंपल ओरेटरी नहीं थी, it was a divine power जो बोल रही थी। और उसके बाद वो जगह जगह जाके अपनी स्पीचेस देते रहे। उसके बाद then there was no end. तो ये एक दूसरे के साथ संबंध बनाने की विद्वता जो उनमें थी, जो प्रवृत्ति थी, यही उनका सबसे बड़ा गुण था। और ये कैसे आता है, किस तरह से आता है, इसके बारे में अगर सोचें, इसके बारे में विचार करें तो उसके बारे में एक कथा है। वो अमेरिका में थे, तो देखा जब घूम रहे थे तो कुछ बच्चे एग सेल्स पे या अंडे के छिलकों पे तैर रहे थे नदी में, उसके ऊपर बंदूक से निशाना बना रहे थे, क्योंकि किसी भी बच्चे का निशाना लग नहीं रहा था। ये खड़े होकर काफी देर तक देखते रहे। फिर उन्होंने एक बच्चे से कहा कि अपनी बंदूक लाओ, मैं निशाना लगाता हूं, प्रयास करता हूं। इन्होंने बंदूक ली और पहला निशाना लगाया, वो लग गया। फिर दूसरा लगाया, वो भी लग गया। इस तरह के उन्होंने दस बारह एक्सेस पर सीधे सीधा निशाना बनाया, कोई भी निशाना नहीं चूका। तो वहां के बच्चों ने पूछा कि क्या आप निशानेबाज हैं या आपने इस पर ट्रेनिंग ली है? इनका छोटा सा रिप्लाई था कि नहीं, मैं निशानेबाज नहीं हूं, मैंने कोई ट्रेनिंग नहीं ली। हाँ, मैंने ध्यान की ट्रेनिंग ली है और मैंने ध्यान लगा के इस पे निशानेबाजी। ध्यान, ये उनकी एक ताकत थी और यही वो सबको बताते रहे कि ध्यान लगाइए, ध्यान से ही शक्ति प्राप्त होती है। जब तक हम एकाग्रचित्त नहीं होंगे, एकाग्रचित्त होकर ध्यान नहीं लगाएंगे तो हमारे अंदर की शक्तियों का संचार नहीं होने वाला। और ये सिर्फ विवेकानंद जी के साथ ही बात नहीं है, ये एक बहुत व्यावहारिक बात है। आज के युवा क्या है, नौकरी नहीं मिली या बिजनेस कोई नहीं मिल पा रहा या कोई बिजनेस नहीं चल पा रहा, कोई स्टार्टअप नहीं चल पा रहा, किसी ना किसी व्यसन में लिप्त हो जाएंगे, गम गलत करने की तरफ बढ़ जाएंगे, कोई नशा करने लगेंगे, सिगरेट उठा के पीने लगेंगे, शराब पीने लगेंगे, तब काम नहीं चल रहा। आपने काम में ध्यान कब लगाया, ये अपने आप से सवाल कीजिए।
जब तक आप ध्यान की प्रवृत्ति को, ध्यान की ताकत को, ध्यान की शक्ति को अपने बीच में जागृत नहीं करेंगे, अपनी आत्मा में जागृत नहीं करेंगे। देखिए, मैं एक कॉल अटेंड कर लूं, इंपॉर्टेंट है थोड़ी सी। हाँ जी, कोई खास बात? मैं जी आपको थोड़ी देर में फोन करूँ, मैं जूम मीटिंग में स्पीच दे रहा हूँ। जीवन एक संघर्ष है, जीवन एक संघर्ष है और संघर्ष से मन के द्वारा ही हारा या जीता जा सकता है। जीवन के संघर्ष के लड़ने के लिए आपको अपने मन को मजबूत बनाना हो और मन को तभी मजबूत बना सकते हैं जब आप ध्यान की शक्ति विकसित करें। जीवन जीना है, जीवन के संघर्ष में रहना है। देखिए, जीवन संघर्ष क्यों कहा जाता है? आप पैदा होते हैं तो आप अपनी देखरेख नहीं कर सकते। बच्चा पैदा होता है, उसको नहीं पता कि कहाँ खाना मिलेगा, कहाँ उसको कपड़े मिलेंगे, किस तरह ठंडी है, गर्मी है, इसके कपड़े कौन देगा। दो, तीन, चार, पाँच, दस साल तक उसके पेरेंट्स इसकी केयर करते हैं, उसका मलमूत्र साफ करते हैं, गंदगी में ना पड़ा रहे। एक उस संघर्ष निकलता है बच्चा, वो शुरू से ही असहाय होता है, दूसरे पे डिपेंडेंट होता है, इसलिए कहा जाता है जीवन संघर्ष है। फ्रॉम द वेरी बिगनिंग उसके खान पान की परवाह, उसको दूध देना है, क्या खिलाना क्या पिलाना, बीमार है तो दवाई देनी, उसके पेरेंट्स करते हैं। Somebody has to be there. अगर पेरेंट्स नहीं तो कहते हैं ना बच्चा अनाथ हो गया, इसकी अनाथालय वाले उसकी केयर करते हैं। तो संघर्ष पैदा होते ही पहली सांस के साथ ही शुरू हो जाता है जीवन जीने का संघर्ष। जीवन को कैसे जिए, कैसे जिंदा रहें, कैसे बचे रहें। भगवान सब देखता वही करता है। उसे पेरेंट्स दिए, माँ बाप दिए हैं, जिनके माँ बाप छीन लिए उनके लिए कोई ना कोई सहारा देता, और उनके पास कोई सहारा नहीं होता, वापस चले जाते प्रभु के पास। तो जीवन की starting from the very beginning संघर्ष है, और इस संघर्ष से लड़ने के लिए जब हमको होश आता है तो हमारा मन वहां पे कैसा है, मन को मजबूत रखना है, और मन को मजबूत करने के लिए ध्यान बहुत आवश्यक है। और जब आपका ध्यान लगेगा, आप, आप एकाग्रचित हो जाएंगे, तब आप उसके आगे की बात सोचेंगे कि आपका अब धर्म क्या है।
धर्म का यहाँ मतलब किसी हिंदू धर्म या मुस्लिम धर्म या किसी अन्य धर्म से नहीं है। जीवन का धर्म क्या है, जीवन जीने का अब आगे क्या धर्म है, क्या काम है, किस रास्ते पे चलना है। धर्म मतलब कौन से धर्म की तरफ बढ़ना है, बिजनेस करना है, पढ़ाई करके नौकरी लेनी है, कंपटीशन में जाना है, माता पिता की सेवा करनी है, वो भी एक धर्म है, या अपने धर्म के बारे में आगे विचार प्रचार करना है, संन्यास लेना है, या अपने, अपने सनातन धर्म के विषय में कुछ प्रचार करना, उस, उस तरफ रास्ते पे जाना है। आपका क्या धर्म है तब आप आते हो। और जब तक आप ध्यान नहीं लगाओगे, आप धर्म का या आपका जो जीवन का धर्म है उस पे आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो एकाग्र चित्तता आप में ध्यान से आती, तो ध्यान बहुत आवश्यक है। इसी पे उनका स्वामी जी का एक बड़ा सुंदर कोट है, उठो, जागो और तब तक प्रयास करते रहो जब तक कि तुम अपने लक्ष्य की प्राप्ति ना करो। उठो, जागो और अपने लक्ष्य के लिए प्रयास करो। उठो जागो का मतलब तुम जिस स्थान पे हो उससे बाहर निकलो, यानी अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, संघर्ष के लिए तैयार हो जाओ। कोई आदमी अपनी जगह से हिलना नहीं चाहता, परिवर्तन नहीं चाहता। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसको घिरे रहती है, जहां पे है वो उसी स्थान पे रहता है। ये न्यूटन का भी लॉ है कि जब तक कोई बाहरी फोर्स उस पर इस्तेमाल ना की जाए वो अपनी जगह से नहीं हिलती है। उठो, जागो, अपने इस कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, प्रयास करो। अगर तुमने अपने लिए कोई लक्ष्य निर्धारित किए हैं तो उन लक्ष्य के लिए उठो और जागो। उठो यानी अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, जागो यानी उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए अपने में जागृति पैदा करो, अपने वो ज्ञान पैदा करो जिसके द्वारा तुम उस लक्ष्य को हासिल कर सको। उठो, जागो और प्रयास करो, और तब तक मत रुको जब तक तुम उस लक्ष्य को हासिल नहीं कर लेते। एकाग्रचित्त हो जाओ, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए, किसी तरह का कोई डिस्ट्रैक्शन, कहीं किसी तरह का आपका मन इधर उधर भटकना नहीं चाहिए। आपको अपने लक्ष्य की ओर बढ़ना है और लक्ष्य की प्राप्ति तक जब तक ना हो जाए, जब तक आपको लक्ष्य ना मिल जाए, तब तक आपको रुकना नहीं है, निरंतर प्रयास करते रहना है। और इस तरह के प्रयास बिना ध्यान के नहीं हो पाते हैं। और यही आपका धर्म है कि आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयास करने हैं। और ऐसा भी नहीं है कि एक बार लक्ष्य की प्राप्ति हो गई उसके बाद आप शिथिल होकर बैठ गए।
आपका लक्ष्य क्या है आपको स्वयं नहीं पता। आपने कुछ भी सोच लिया, उसकी प्राप्ति हो सक गई, तो ये आपका लक्ष्य नहीं है, जीवन का लक्ष्य नहीं है। कहते हैं जब विवेकानंद जी उनके द्वार पे गए अपने गुरु रामकृष्ण जी के, रामकृष्ण परमहंस जी के द्वार पे जब उन्होंने दरवाजे को खटखटाया तो उन्होंने पूछा कौन है? तो इनका जवाब था, यही तो जानने आया हूं मैं कौन हूं। तो गुरु जी ने कहा आ जाओ अंदर, तुम्हारे जैसे शिष्य की तलाश गुरु को भी रहती। तो हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है? क्या लक्ष्य हमने निर्धारित किए हैं? क्या हम छोटी मोटी चीजों के पीछे तो नहीं उलझ के रह गए? भौतिक वस्तुओं के पीछे तो नहीं उलझ के रह गए? ये छोटी सी नौकरी मिल जाए दैट्स वही मेरा लक्ष्य हो गया, या छोटी सी दुकान खुल जाए, या छोटी सी आमदनी हो जाए, वही हमारा लक्ष्य हो गया। शादी ब्याह हो जाए, बच्चे हो जाए, यही हमारा लक्ष्य हो गया। नहीं, ये लक्ष्य नहीं। हमारे जीवन का जो लक्ष्य है ज्ञान है। ज्ञान, इस बात का ज्ञान कि हम कौन हैं, हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है, और इस ज्ञान को प्राप्त कब तक ना हो जाए तब तक हम उस परमात्मा से नहीं मिल सकते। उस ईश्वर को प्राप्ति करने के लिए इस ज्ञान की बहुत आवश्यकता है, इस लक्ष्य की प्राप्ति की बहुत आवश्यकता है, और लगातार हमको उस लक्ष्य की ओर बढ़ना है, बढ़ते रहना है, रुकना नहीं है। तो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए, प्रयास करिए, प्रारंभ करिए, एकाग्रचित्त हो जाइए, और तब तक उस एकाग्रता को बनाए रखिए जब तक आप अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच जाते। स्वामी विवेकानंद जी ने नारी शक्ति और उनकी रिस्पेक्ट के लिए भी बहुत बड़ी अच्छी अच्छी बातें कही हैं। एक बार इनसे किसी ने पूछा कि दुनिया में सबसे बड़ा सहनशील, धैर्यवान और पूज्य कौन है? इनके शिष्य ने पूछा। उन्होंने कहा इसका जवाब देने के लिए मेरे को 24 घंटे का समय चाहिए, क्योंकि उसके पहले तुमको एक काम करना पड़ेगा। उसने पूछा क्या काम करना पड़ेगा? इन्होंने कहा ठीक है, 5 किलो का एक पत्थर ले आओ। वो 5 किलो का पत्थर ले आया। इन्होंने कहा इस पत्थर को अपने पेट पे बांध लो और कल इसी स-, और 24 घंटे बांधे रखना और कल इसी समय मेरे पास आना।
उस व्यक्ति ने आज्ञा मान ली, पेट पे पत्थर बाँध लिया और बाँध के चला गया और वो उसी पत्थर को पेट पे बांधे बांधे सारे काम करता रहा। लेकिन थोड़ी देर बाद ही उसको परेशानी होनी शुरू हो गई। शुरू में तो उसको लगा कि ये मज़ाक है, लेकिन बाद में उसको जब परेशानी हो गई, लेकिन गुरु की आज्ञा थी, स्वामी जी की आज्ञा थी, किसी तरीके से उसने 24 घंटे उह आह आउच करके काटे और अगले दिन स्वामी जी के पास गया, बोला स्वामी जी अब इस पत्थर को हटवा दीजिए और मेरे प्रश्न का उत्तर दीजिए, मैं तो परेशान हो गया हूँ 24 घंटे में इस पत्थर को पेट पे बांधे। कहते यही तुम्हारे प्रश्न का उत्तर है कि दुनिया में सबसे धैर्यवान और सबसे सहनशील माँ होती है। तुम 24 घंटे में परेशान हो गए एक 5 किलो के पत्थर को पेट पे बाँध के, वो 9 महीने तक तुमको पेट में रखे हुए इतने बड़े पत्थर को रख के घूमती है और अपने सारे काम करती है, पूरे धैर्य के साथ, पूरी सहनशीलता के साथ तुम्हारे आने का इंतजार करती है। वो तुमको नहीं जानती तुम कौन हो, उसको नहीं पता कि तुम्हारा चरित्र क्या होगा, उसको नहीं पता तुम्हारे संस्कार कैसे होंगे, वो तुमको पहचानती भी नहीं है, तुम्हारा रूप भी उसको नहीं पता, तुम्हारा रंग भी उसको नहीं पता, तुम्हारा लिंग भी उसको नहीं पता कि तुम पुरुष हो या स्त्री हो, लड़का हो या लड़की हो, तुम कैसी आत्मा हो। तुम आके उसका फिक्र करोगे, उसकी रक्षा करोगे या उसकी बाद में उसके बुरे समय में या उसके बुढ़ापे में तुम उसकी सेवा करोगे या नहीं करोगे, उसको कुछ नहीं पता होता। फिर भी वो पूरे धैर्य और सहनशीलता के साथ तुम्हारे आने का इंतजार करती है। इसीलिए माँ सबसे ज्यादा ममतामयी पूज्य है संसार में। माँ की महिमा उसके आगे तो कोई कुछ कह ही नहीं सकता। माँ माँ ही होती है, कथाएँ लिखी जा सकती है। ऐसे ही एक बार एक स्त्री कहा जाता है, ये भी कहानी है, कितनी सही है कितनी गलत कोई कह नहीं सकता, इसका वेरिफिकेशन नहीं है। ये कहा जाता है एक फॉरेन लेडी इनके पास आई और कहा, स्वामी मैं आपके जैसा एक अपना पुत्र चाहती हूँ, इससे हो सकता है कि आप मुझसे शादी कर लें, अब मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ, इसकी आज्ञा दीजिए। स्वामी विवेकानंद जी थोड़े से असहज हुए, थोड़ा सोचा और कहा, आपको मेरे जैसा पुत्र चाहिए तो मुझे क्यों नहीं पुत्र बना लेती, आप मुझे अपना पुत्र बना लीजिए, मैं आपका पुत्र बनने के लिए तैयार हूँ, आपकी भी इच्छा पूरी हो जाएगी। कहते हो ये सुनकर वो स्त्री जो थी फूट फूट के रोने लगी, कहने लगी कि आप महान हैं, आपका चरित्र महान है, आपने मेरी इच्छा की भी पूर्ति कर दी, मेरी आकांक्षा की भी पूर्ति कर दी और अपने चरित्र से डिगे भी नहीं।
ये उनके चरित्र की ऐसी बातें हैं जो हमें निरंतर अपने ऊपर लागू करनी है कि इस तरीके के ल्यूक्रेटिव, इस तरीके के लुभावनी बातें जब कोई करे, कहते हैं भौतिकतावाद में फंसाने के लिए भगवान इसी तरीके परीक्षाएँ लेता है, यही परीक्षाएँ होती हैं। इस तरह की परीक्षाओं में किस तरीके से अपने आप को उत्तीर्ण करना है, फंसना नहीं है, इस तरह के माया जाल में फंसना नहीं है, अपने आप को किस तरीके से कंट्रोल करना है, किस तरीके से अपने आप को एक स्थिर प्रकृति में रखना है, अपने चरित्र को बचा के रखना, अपने चरित्र को मजबूत रखना, कैसे रखना है, ये कहानी इसी बात को बताती है। एक और छोटी सी कहानी है, एक व्यक्ति आया, वो बड़ा परेशान था, हैरान था, कहता था स्वामी जी कुछ समझ में नहीं आता, मैं हमेशा बड़ा टेंशन में रहता हूँ, बहुत परेशान रहता हूँ, मुझे, मैं जो भी सोचता हूँ वो पूरा नहीं होता, उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए? स्वामी जी ने कहा कि ठीक है मेरे पाल तो कुत्ते को ले जाओ, उसको थोड़ी देर बाहर घुमा के लाओ। ले गया, आधे घंटे बाद लौट के आया, कुत्ता हाँफ रहा था और ये वैसे ही सामान्य बने हुए थे। तो उन्होंने पूछा कि ये कुत्ता हाँफ रहा है, ऐसा क्या हुआ जब इसको लेके गए हो? तो उसने कहा कि मैं तो सीधे जिस रास्ते पे जाना था गया, उससे वापस आ गया। ये कभी किसी कुत्ते के पीछे भाग जाता था, कभी कुछ कुत्ते इसको दौड़ा लेते थे, कभी किसी गली में जाता था, मैंने बड़ी मुश्किल से इसको संभाला है, कभी दाएँ बाएँ भटक रहा था, उसी वजह से ये हाँफता हुआ आया है। स्वामी ने कहा यही तुम्हारे प्रश्न का उत्तर है। अगर हम अपने लक्ष्य को निर्धारित करके सीधे उसी की तरफ बढ़ते जाएँगे तो हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर लेंगे, वरना हम इसी कुत्ते की तरीके हांफते रहेंगे और बिना लक्ष्य की प्राप्ति के कभी डिस्ट्रैक्टेड हो गए, कभी इधर जाएँगे कभी उधर आ जाएँगे और अंत में फेल्योर हो जाएँगे। स्वामी जी का एक और बड़ा सशक्त कोट था कि जब तक आप स्वयं पर विश्वास नहीं करते तब तक आप ईश्वर पर भी विश्वास नहीं कर सकते। बड़ा सिंपल सी बात है, सुनने में एक, एक सेंटेंस लगता है, लेकिन जब आप इसके गहन अध्ययन की तरफ बढ़ते हैं, इसका अर्थ जानने की कोशिश करते हैं, तब आपको समझ में आता है कि स्वामी जी कहना क्या चाहते हैं।
स्वयं पर विश्वास करिए, स्वयं पर भरोसा कीजिए, यानी पहले आप स्वयं को जानिए, आप क्या हैं, आपका सामर्थ्य क्या है, आप क्या कर सकते हो, आपके अंदर की ताकत क्या है। जब तक आप खुद को नहीं पहचानोगे, जब तक आप खुद को नहीं जानोगे, जब तक आप स्वयं को नहीं समझोगे, तब तक आप ईश्वर को कैसे समझ सकते हो? हम उस अनंत स्वरूप के एक अंश ही तो हैं। यदि हमें उस अंश को समझने की पात्रता नहीं है तो हम उस अनंत स्वरूप को कैसे पहचानेंगे? भाई, मनुष्य क्या है, ईश्वर क्या है, हम लोग के बीच में क्या, ईश्वर और हमारे बीच में कितनी दूरी है? उतनी दूरी है ना जितनी जल और उसकी लहर में, समुद्र और उसकी लहर में है। समुद्र स्थिर है, शांत है, विशाल है, अनंत है, उसकी नाप जोख नहीं है। जब मैं कहता हूं नाप जोख नहीं है तो इसमें कोई साइंटिफिक बात नहीं है। हम यहाँ के समुद्र जो पृथ्वी पे हैं उनकी तो नाप जोख कर सकते हैं, लेकिन जो पूरे ब्रह्मांड में समुद्र हैं उनकी नाप जोख अभी किसी को भी नहीं पता है। इस पे भी खोज चल रही है। एक ऐसा जलाशय मिला है यहाँ से कितने खरब प्रकाश वर्ष दूर, जिसमें कितने ही पृथ्वियां समा जाएं। यहाँ के जलाशयों से जितने यहाँ के समुद्रों में जल है उससे कितने ही गुना अधिक जल वहां पे है। अपनी ब्रह्मांड की बात है और यह साइंटिफिकली प्रूव हो चुका है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि हम नाप जोख नहीं है समुद्र के पानी की, लेकिन उसके ऊपर जो लहर चल रही वही हमारा जीवन। उठती है फिर समा जाती, उठती है फिर समा जाती, उठती है फिर समा जाती। जब हम उस लहर के विषय में जान लेंगे, उस बूंद के विषय में जान लेंगे ये बूंद क्या है, तब ही हम उस जलाशय या उस समुद्र या उस विशाल जल के स्रोत के बारे में जान सकते हैं। तो पहले खुद पर विश्वास करो, अपने में वो ताकत डेवलप करो, अपने को जानने का प्रयास करो, और जब हम खुद को जानेंगे तभी हम स्वयं पर विश्वास करेंगे कि हम उस ईश्वर का अंश हैं। हमको ये विश्वास हो जाएगा, उसके बाद ही हम जान सकेंगे कि ईश्वर क्या है। तभी हम ईश्वर पर भी विश्वास कर पाएंगे, उसकी प्रभुता पर तभी हमको विश्वास होगा।
वरना तो आए, पैदा हुए, काम किया, खाए, पिए, मौज मस्ती ली, मर गए, चले गए, फिर देखी जाए किसी योनि में जा रहे हैं। रखा गया कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी, जीवन जीना दस साल में भी मृत्यु हो, मृत्यु होती, बीस साल में भी होती, तीस साल में भी होती, लोग नशे में सड़क पे किनारे खड़े होके नाली में गिर के भी मर जाते हैं, किसी ट्रक के आगे नहीं गिर के मर जाते हैं, कोई इतना नशा कर लेता है कि लीवर खराब हो जाता है, उसने अपनी तरीके की ज़िंदगी जी चला गया, वो भी एक जीवन है, वो इसी, यही उसका प्रारब्ध था। और एक वो भी जीवन है कि जो उनतालीस वर्ष की आयु में देह त्याग दी, लेकिन आज भी पूरे विश्व में, पूरे संसार में, पूरे विचारों की क्रांति में वो जीवित हैं। ऐसे हैं हमारे स्वामी विवेकानंद जी। उनकी एकाग्र चित्तता के बारे में कहा जाता है कि एक बार पॉल डायसन, जो कि जर्मन के एक स्कॉलर थे और वो संस्कृत पढ़ाते थे, वो इनके साथ डिस्कशन कर रहे थे। डिस्कशन करते करते वो एकदम उठ के चले गए, किसी काम से उनका कोई बाहर बुलाने आया था, मिलने चले गए। स्वामी जी अकेले बैठे थे उनके लाइब्रेरी में, तो उन्होंने एक पुस्तक निकाली, पोएट्री की किताब निकाली, दो सौ ढाई सौ पन्ने की थी, और उसको पढ़ना शुरू कर दिया। इस बीच पॉल डायसन वापस आए, स्वामी जी ने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया, वो अपनी पुस्तक पढ़ते रहे। पॉल डायसन बैठ गए, देखते रहे, उनका अजीब आदमी है, इसने मेरे के आने का भी इसको बिल्कुल ख्याल नहीं किया, कोई इज्जत नहीं दी, मैं यहाँ का प्रोफेसर हूँ और मेरे घर में बैठ के मेरी बेइज्जती कर रहा है। फिर भी वो देखते रहे। जब स्वामी जी ने वो 200 पन्ने की पुस्तक खत्म कर ली एक घंटे में, तब उन्होंने एक जब नजर उठाई, देखा पॉल डायसन बैठे, तो उन्होंने बोला sorry I could not see you, मैं आपको देख नहीं पाया, आप कब आए? कहते ये आप मजाक मत करिए। पॉल डायसन कहते हैं आप मजाक मत करिए, मैं आया हूं कमरे में और आके बैठा हूं, पिछले एक घंटे से आप किताब पढ़े जा रहे हैं, अब आप कह रहे हैं कि मैंने आपका मतलब इस चीज को मुझे बिल्कुल पता नहीं लगा आप कब आए, कब बैठे हो, कितनी देर तक बैठे हैं, ये तो एक मजाक कर रहे हैं आप मेरे साथ। तो स्वामी ने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं, मजाक नहीं है, मैं किताब पढ़ रहा था, पुस्तक पढ़ रहा था, और इस पुस्तक की जितनी भी कविताएं हैं आ मैंने उनको कंठस्थ कर लिया, आप चाहें तो मेरे से कोई भी पोएट्री किसी पन्ने की सुन लीजिए, मैं आपको सुना सकता हूँ। He was surprised, amazed. ये थी एकाग्र चित्तता, एकाग्र चित्त होना, कंसंट्रेशन। उनका ये संदेश है कि जब आप किसी काम को करें तो फिर सिर्फ़ उसी काम को करें, उससे दाएँ बाएँ कहीं विचलित नहीं होना, कहीं डिस्ट्रैक्ट नहीं होना। अगर उन्होंने उस एक डेढ़ घंटे में एक पुस्तक का अध्ययन किया तो सिर्फ़ पुस्तक का ही अध्ययन किया। जैसे अर्जुन सिर्फ़ और चिड़िया की आँख को देख रहे थे, वो भी उस वक्त सिर्फ़ उस पुस्तक की कविताओं को देख रहे थे, उनको पढ़ रहे थे, उनका मनन कर रहे थे, उनको जान रहे थे। ये थी एकाग्रचित्तता। जो जहाँ पे हैं हम वहीं पर हैं। जैसे हम अभी आपके सामने बैठे हैं, मेरा पूरा कंसंट्रेशन है कि मैं आपको अपनी बात इस तरीके से समझाऊं कि आपके सीधे हृदय में उतरे और अपनी बात को सीधे सरल शब्दों में कहूँ, सही सही बात कहूँ, सटीक बात कहूँ। मेरा पूरा कंसंट्रेशन उस तरफ़ है। मैं जरा भी इधर उधर डिस्ट्रैक्ट हुआ तो अपने सब्जेक्ट से हट जाऊँगा या कुछ भूल जाऊँगा। हम लोग ज्यादातर यही करते हैं, एक काम की शुरुआत करते हैं, वो अभी होता नहीं, दूसरे काम की तरफ़ बढ़ जाते हैं और वो दूसरा काम तक अभी पहुँचते नहीं कि तीसरे का हम बयाना ले लेते हैं, उधर फोन पे बात कर रहे होते हैं, सामने कहीं बैठे हुए हैं, खाना कुछ खा रहे हैं, फोन पे किसी से बात कर रहे हैं। इतने ज्यादा डिस्ट्रैक्शन होते हैं लाइफ में कि हम किसी भी काम को ठीक ढंग से नहीं कर पाते। स्वामी जी का एक कथन है, जब किसी काम को करो इतने एकाग्रचित्त होके करो कि उसमें अपनी पूरी आत्मा को डाल दो। आत्मा को डाल दो यानी कि पूरी ज़िम्मेदारी के साथ और पूरी ईमानदारी के साथ आप सिर्फ़ उसी एक काम को करो और जब तक उस काम को पूरा ना कर लो तब तक दूसरे काम की तरफ़ बढ़ोगे नहीं, वरना ना ये काम हो पाएगा ठीक से और ना वो काम हो पाएगा। निपट जाएँगे काम, कामों को निपटाना दूसरी बात है, लेकिन कामों को करना पूरी ईमानदारी से करना दूसरी बात है। जैसे आप खाना खा रहे हो तो उस वक्त कहते हैं कि आप मोबाइल से हट जाइए, टीवी से दूर हट जाइए, आप सिर्फ़ एकाग्रचित्त होकर अपना भोजन करिए। ये ईश्वर का प्रसाद है, प्रकृति का प्रसाद है, आपको भोजन जो आपके सामने रखा। कितने लोगों की मेहनत के बाद वो भोजन की थाली आपके पास आती है। किसान खेत में गेहूँ चावल उगाता है, वही किसान सब्जियाँ उगाता है, फिर बाजार से मार्केट से आपके घर में आती हैं, उसकी साफ सफाई होती है। पत्नी आपकी या घर में जो महिला है या आपकी माता जी हैं, बहन है, भाभी हैं, जो भी वो खाना बनाती हैं, उस भोजन को बनाने के बाद जब आपकी थाली में आई और आप उसका तिरस्कार कर रहे हैं, किसी दूसरी जगह बात कर रहे हैं या कोई वीडियो पे या टीवी पे आप कोई प्रोग्राम देख रहे हैं, तो ये उनकी मेहनत का, जिन्होंने इतनी मेहनत से उस भोजन की थाली को आपके सामने लेके आए, उसका तिरस्कार करना, उनकी मेहनत का मजाक उड़ाना है। इसलिए जब भोजन करें तो सिर्फ भोजन करें, वो ईश्वर का प्रसाद मान के कहते हैं। भोजन के पहले थोड़ी सी भगवान को की आराधना भी की जाती कि तुम्हारा शुक्र है, तुमने ये भोजन मेरे को आज के दिन प्रोवाइड किया। सांसें प्रोवाइड की, जब सुबह उठते हैं तो भगवान का शुक्राना करते हैं, और जब भोजन की थाली आती है तो उसके लिए भगवान के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि तुमने हमें इस काबिल बना दिया कि हमको भोजन मिल रहा है, तुम्हारी कृपा है। तो ऐसे ही जब जिस कार्य को करें वहां से डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए, एकाग्र चित्त होना चाहिए, और उसके लिए ध्यान बहुत आवश्यक है। भोजन करना भी एक ध्यान है, ये बिल्कुल जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं। भोजन करना, भोजन को बनाना भी एक ध्यान है। अगर ध्यान से भोजन ना बनाया जाए तो कभी नमक ज्यादा और कभी आप देखिए घर में जब भोजन बनता है रोज एक ही तरह का स्वाद क्यों आता है? आप घर में अगर मेहमान आ गए, पांच लोग बढ़ गए तो ज्यादा सामान बनेगा लेकिन स्वाद वही रहेगा, नमक उतना ही रहेगा। कभी आपने घटते बढ़ते देखा कि उस वक्त ध्यान लगा के बनाया जाता है, और जिस दिन ध्यान हट जाता है, आप कभी देखिए कभी नमक ज्यादा हो जाए कम हो जाए तो आपका पहला सवाल पत्नी से यही होता है, क्या बात है, सब ठीक है, किसी परेशानी में तो नहीं हो, किसी टेंशन में तो नहीं हो? तो पूछेगी, कहेंगे कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, ऐसा क्यों कह रहे हैं? नहीं वैसे ही आज लगा कि खाने में थोड़ा सा चेंज आ रहा था तो लगता है खाना बनाते समय तुम्हारा ध्यान कहीं और पे रहा होगा। Then she will speak out कि हाँ आज मैं परेशान थी, आज ये नहीं आया, आज वो नहीं आया, या उसका कुछ हो गया था। अगर आप इन छोटी छोटी बातों पर ध्यान दीजिए तो आपको पता लगता है कि जिंदगी में किस तरीके से एक बैलेंस बना रहता है। सुबह से लेके, सुबह उठने से लेके रात के सोने तक जिंदगी की छोटी छोटी बातों में बैलेंसिंग होती है। लेकिन चूंकि हमारी वो एक आदतों में शामिल हो गई है, जीवन जीने की रोज की हमारी जो आदतें उसमें शामिल है, तो हम उस पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते। We take it for granted. लेकिन जब आप इन बैलेंसेस को देखना शुरू करें, इन बैलेंसेस के बारे में सोचना शुरू करें, तो आपको लगता है कि हम लोगों ने कुछ चीजों को आदतों में बदलकर जीवन के तनाव को कितना कम किया हुआ है। इन बैलेंसिंग की वजह से ही चीजें आसान हो जाती हैं। इन आदतों की वजह से ही जो हमारी अच्छी आदतों में शुमार हो गई, जीवन आसान हो जाता है। खाना बनना आसान हो जाता है, खाना खाना आसान होता है। मैं खाने पे कह रहा था, खाना भी, भोजन करना भी एक ध्यान है। भोजन आपके पास जितनी मेहनत से आया उसका उतना ही आदर करिए, <clears throat> निरादर मत करिए।
और कभी आपको स्वाद बहुत अच्छा लगे तो बनाने वाले की तारीफ कर दीजिए। तो देखिए भोजन का आनंद और घर के माहौल में कितना चेंज आता है। घर के माहौल पे मुझे एक छोटी सा इंसिडेंट एक देखा था मैंने, वीडियो बड़ा अच्छा लगा था कि एक बच्चा, एक फैमिली खाना खा रही थी डाइनिंग टेबल पे, माँ थी, बेटा था, छोटी बेटी थी, पति थे, चार लोग बैठे हुए थे। अचानक बेटे से कप की प्याली जो है वो उसके हाथ से लग के गिर गई, टूट गई। मदर को बड़ा गुस्सा आया, उन्होंने उठा के उसके चार छह थप्पड़ मार दिया और बहुत ज्यादा उसको डांटा। एक तरीका तुम्हारा कि तुम डाइनिंग टेबल पे मैनर्स नहीं है खाना खाने के, शरारतें करते हो। जब वो मदर ने बच्चे को कस के डांटा मारा तो उनके हस्बैंड ने उनको रोकने की कोशिश की, मत करो बच्चा है, लग गया होगा हाथ। तो वो पत्नी ने पति से भी कुछ अभद्रता कर दी कि आप बच्चों को इसी तरीके से खराब कर रहे हैं, बच्चों को सुधारना है, खराब नहीं करना है। पति रूठ कर थोड़े से नाराज होके कमरे में चले गए। इधर बेटा अपने कमरे में गया, उसकी छोटी बहन आ गई साथ में जो उसे डाइनिंग टेबल पर बैठी थी। उसने भाई को मनाने के लिए थोड़ी सी शरारत कर दी उसके साथ, थोड़ा धप्पल मार दी, जैसे भाई बड़े भाई के साथ किया जाता ना, लिपट गए चिपट गए, थोड़ी धप्पल मार दी, थोड़ा शर्ट खींच ली, कोई स्वेटर खींच लिया। लेकिन वो चूँकि डांट खा के आया था, मदर से मार भी खा के आया था, उसको गुस्सा आ रहा था, उसने अपनी बहन को मार दिया थप्पड़ जोर से, हटो यहाँ से। बहन उसकी छोटी रोने लगी। एटीट्यूड की बात है ये कि हम किस तरीके से हमारा एटीट्यूड होता है और किस तरीके से हम बिहेव करते हैं, और वो एटीट्यूड किस तरफ ले जाता है चीजों को। छोटी बहन के पास एक गुड़िया थी, उसने गुड़िया को जोर जोर से मारना शुरू कर दिया, सारा गुस्सा उस पर निकाल दिया। The story ends here. अब इसको उन्होंने कहा दूसरे तरीके से देखिए कि बेटे के हाथ से कप गिरा, मदर ने कहा चलो कोई बात नहीं, टूटना था टूट गया, ये लो दूसरा प्लेट लो, दूसरी प्याली लो, खाना और परोस देती हूँ, तुम खा लो, उसको मैं उठा देती हूँ। उनके हस्बैंड उठे, उन्होंने उसके कपड़े, बच्चे के कपड़े पर जो दो चार छींटे गिर गए थे, अपने रुमाल निकाल के उसको पोछा। खाना खा लिया सबने, मदर मुस्कुराती हुई अपने कमरे गई, हस्बैंड साथ में उनके मुस्कुराते हुए चले गए, बेटा मुस्कुराता हुआ अपने कमरे में गया, छोटी बहन फिर उसके पास गई, फिर दिखा रहे हैं कि उसको उसी तरीके से प्यार किया। तो ब्रदर ने उसके रिवर्स, उसके प्यार के जवाब में उसके माथे पे चूमा और दोनों गले लग के खेलने लगे।
एक छोटी से इंसिडेंट को हम किस तरीके से डील करते हैं, उससे उस घर का एटमॉस्फेयर किस तरीके से चेंज हो सकता है। ये ये कथा बताती है, ये जो बात मैंने आपको इंसिडेंट बताया कि इंसिडेंट वही है, प्याला गिरा है, लेकिन हम उसको किस तरीके से टैकल करते हैं, इस चीज पे डिपेंड करता है कि उस घर का माहौल कैसा रहेगा। और ये सब तभी है जब आप जीवन में एक बैलेंस बना के चलें, एक कंट्रोल बना के चलें। इस पे एक बड़ी अच्छी कहानी मेरे को याद आ रही कि एक चर्च में हस्बैंड वाइफ गए, प्रार्थना चल रही थी बड़ी सीरियस, साइलेंट प्रेयर कहते हैं सब लोग प्रार्थना में उनसे सब शांति थी पूरे चर्च के अंदर। अचानक हस्बैंड की जेब में मोबाइल की घंटी बजने लगी। जब घंटी बजी तो पूरे हॉल में घंटी का शोर आ गया। उसे किसी तरीके जल्दी से उसको बंद करने लगा। और आपने देखा हो जिस ऐसी हड़बड़ी में बंद होने में भी टाइम लगता है, वैसे आदमी एक मिनट में बंद कर लेता है, लेकिन जब इससे हड़बड़ाहट होती है तो कभी मोबाइल गिर जाएगा, कभी कुछ हो जाएगा, शोर और हो जाता है। उसके इस हरकत की वजह से चर्च के जो प्रीस्ट थे उन्होंने उसको डांटा, वाइफ ने उनको बहुत बुरा भला कहा, उनके साथ के जो लोग गए थे वो भी उनको कर्स करते रहे, कैसे आदमी तो मोबाइल की घंटी नहीं बंद कर सकते थे, ये नहीं कर सकते थे, वो नहीं कर सकते। घर तक जब तक पहुंचे रास्ते भर वाइफ डांटती रही, उसको कर्स करती रही कि तुमने आज की पूरी प्रेयर की जो सैंक्टिटी थी वो खत्म कर दी, सबकी शांति भंग कर दी, तुमने पूरे हॉल का माहौल खराब कर दिया। He was so depressed, he was so depressed कि शाम को वो एक बार में चला गया। लेकिन इतना घबराया हुआ था दिन भर की घटनाओं की वजह से, उस डांट डपट की वजह से, और थोड़ा गिल्ट फीलिंग भी होती है कि जब बार में गया, वेटर उसके पास बियर का मग लेके आया, तो पकड़ते ही उसके हाथ से मग फिर स्लिप करके गिरा, और मग गिरते साथ में वो खुद भी स्लिप कर गया, मग भी टूट गया और बियर भी बिखर गई। बट यहां पर वेटर ने उसको एकदम से संभाला, उठाला, उठाया, चेयर पे बैठाया, उसके कपड़ों को सूखे कपड़े से पोछा जहां जहां उसके ऊपर बियर गिर गई थी। जो वहां की मैनेजर थी वो आई, उसने उसके माथे पे सर हाथ रखा और बोला, सर आप परेशान ना हो, we are arranging another beer. उनको दूसरा मग दिया और कहा, सर आपको टेंशन में लगते, one free another beer mug for you. और आसपास के जो लोग थे वो ये पूछने लगे, सर आपको कहीं कुछ कांच चुभा तो नहीं, कहीं कुछ लगी तो नहीं?
ये इतना घबराया हुआ था, सब देख के हैरान रह गया। और इसका मोरल ऑफ द स्टोरी जो बाद में बताई गई कि वो उसके बाद दोबारा कभी चर्च नहीं गया, लेकिन बार में हमेशा जाने लगा। एक अच्छा खासा उसका जो माहौल था धार्मिक, वो एक कर्स में या एक सिन में तब्दील हो गया, just because the because of the attitude. हम किसी के साथ किस तरीके से बिहेव करते हैं, ये इस चीज पे बहुत डिपेंड करता है, हमारे एटीट्यूड पे बहुत डिपेंड करता है। इसलिए जब भी आप किसी के साथ, स्वामी जी ने भी इस बात को कहा कि जब आप शब्द बोलते हैं उन शब्दों में बहुत वजन होता है, इसलिए बहुत तोल के बोला कीजिए। बोलने से पहले सोचिए, रुकिए, ठहरिए। पॉज एंड लर्न का भी अंकुर जी भी चलाते हैं, कहा पॉज एंड लर्न का वही मतलब पॉज, रुक जाओ, लर्न, सोचो, समझो, सीखो, तब बोलो। Give a pause to yourself. एकदम से रिएक्शन नहीं करना है, एकदम से किसी बात को नहीं कहना है। तो जहां आपने एकदम से बात को कहा, और जब एकदम से बात की जाती किसी इस तरह की घटना के जवाब में, तो रिएक्शन कोई अच्छा नहीं होता, कोई पॉजिटिव रिएक्शन नहीं होता। आप चीजों को समझिए और सामने वाले की फीलिंग्स को देखते हुए क्या उसको मदद की जरूरत है, उसको सहानुभूति की जरूरत है, किस कारण से ऐसा हुआ है, क्या वजह हो गई, तब उस पर आप अपना रिएक्शन दीजिए। और अगर उसकी उसको मदद की जरूरत है उसको मदद करिए, उससे सहानुभूति की जरूरत है सहानुभूति उसके साथ बरतिए। अपने एटीट्यूड को कंट्रोल में रखिए, अपने एटीट्यूड को बदलिए, अपने शब्दों पे नियंत्रण रखिए, अपने रिएक्शन पे नियंत्रण रखिए। यही आपके जीवन को एक बैलेंस देगी, एक आधार देगी। This is the way how to live a balance life. अपने जीवन में बैलेंस बनाइए। समय हो गया है, मैं आज के आपने मेरे उद्बोधन को सुना, उसके लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में एक बार फिर नमन है उस महापुरुष को, उस विश्व पुरुष को, जिसने भारत की संस्कृति, भारत की धर्म को, भारत के विचारों को विश्व के पटल पर रखा और उसको एक सैंक्टिटी दिलाई और लोगों ने जाना कि भारत कैसा है और भारतीय कैसे हैं, भारत के लोग कैसे हैं। उनके साथ अनंत कथाएं जुड़ी हुई हैं। आज एक एपिसोड में उनकी बातें पूरी नहीं हो सकती थी, क्योंकि आज उनकी जयंती थी, उनके विषय में कहना था, उनके विचारों को रखने का मैंने प्रयास किया और उनके विचारों को लेके कई क्लासेस हो सकती हैं। कोशिश करूंगा अगली क्लासेस में उनके विचारों को लेके आगे। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आदरणीय एन के नेब साहब।
आज आपने बहुत सुंदर तरीके से अपनी प्रस्तुति रखी। स्वामी विवेकानंद के विषय में जितना भी बोला जाए, जितना भी बताया जाए, वो भी कम है। बाद में तो हमारे बाकी जी जो कुछ रह गया बाद में समाप्त करेंगे ही। परंतु ये बात बिल्कुल तय है कि स्वामी विवेकानंद के इतने साल बाद भी युवाओं को जितना संदेश और जितना युवाओं नहीं, हर व्यक्ति को एक संदेश मिलता है और जीवन जीने की एक कला मिलती है। और आपने जो स्वामी जी का एक थॉट है कि वो कहते हैं कि मैं उस प्रभु का सेवक हूँ जिसे अज्ञानी लोग मनुष्य कहते हैं। आज के समय में हम कुछ बने ना बने पर मनुष्य बन जाए वही बहुत इंपॉर्टेंट। हम मनुष्य ही तो नहीं है। और जो बेसिकली बात आपने हम्म
युवा संन्यासी थे सर, युवा संन्यासी थे वो।
युवा संन्यासी। और आपने जो करेक्टर के विषय में कहा, रेपुटेशन इज टेम्परेरी। अक्सर आदमी अपनी रेपुटेशन की तरफ भागता है, तो कहते हैं reputation is temporary, character is permanent. बजाय हम रेपुटेशन की जगह करेक्टर बजाय जो कि परमानेंट है मतलब। और एक चीज और देखिएगा, जो आपने उद्बोधन में कहा था ना कि वो मैं कौन हूँ यही पूछने आया हूँ, अगर देखना इसको एक बार और चेक कर लेना, ये एक्चुअली स्वामी दयानंद जी के विषय में है। एक्चुअली जब स्वामी बागीची क्लियर कर देंगे, जब स्वामी दयानंद जी गुजरात से शायद मथुरा आए थे तो उन्होंने स्वामी विरजानंद जी के दरवाजा नोक किया था। स्वामी विरजानंद जी ने कहा था कि कौन, बोले मैं यही जानने को आया हूँ। तो हो सकता है आपने शायद, हो सकता है दोनों लोगों ने कहा हो, पर जहाँ तक मेरी जानकारी।
नहीं, इसने इन्होंने पर, परमानंद जी ने कहा था, इसने पूछा कौन है, तो इसने कहा नरेंद्र। बोले मुझे मालूम था तुमने आना है, तुम आ गए, तुम आ गए, ऐसा बोला।
अच्छा, हो सकता है, हो सकता हो सकता है फिर दोनों लोगों ने।
ऐसा है, मैं अरविंद जी बताऊं, जैसे मैंने आपको इनमें कई कथाएं भी बताई, जब आदमी प्रसिद्ध हो जाता है, किसी लेवल पे पहुंच जाता है, तो उनके नाम को लेके
हम्म। हाँ।
हाँ तो बहुत,
कई चीजें चलती हैं
हम्म।
हाँ कई चीजें चल।
और एक ही बात को कई लोगों के नाम के साथ कहा जाता है। जैसे मैंने आपको माँ शारदे की वो बताई चाकू वाली बात, उसी को किसी और ने उनकी अपने बचपन की, नरेंद्र जी के बचपन की बात बताई है कि उन्होंने अपनी माँ से चाकू मांगा किचन में।
हम्म।
लेकिन मैंने जब तीन चार जगह चेक किया तो तीन चार जगह मुझे ज्यादा जगह पे माँ शारदा का नाम आया, इसलिए मैंने उनका नाम लिया।
हम्म। नहीं आपने जो बताया, नहीं आपने बिल्कुल सही बताया।
तो ये होता है जब, और कई चीजें नहीं भी होती हैं उनको भी कहा जाता है कि उनके साथ जुड़ी है, ये होता है सर।
हम्म। हाँ होता है, मतलब बेसिक पॉइंट तो उसमें कहीं ना कहीं मॉरल स्टोरी रहती है ना।
जी।
और जो आपने कहा बिल्कुल सही कहा बिल्कुल। और जो आपने शिकागो वाली बात कही वो भी देखा जाए तो वो जो वर्ड था वो एक्चुअली उनके द- अंदर दिल से निकला हुआ था, मतलब क्योंकि जब हम किसी चीज़ को अंदर से बोलते हैं, जैसे आप जब आप बोलते हैं तो आपकी बात का प्रभाव इसलिए रहता है क्योंकि आप अंदर दिल से बोलते हैं, क्योंकि वा- वाणी से मन बोलने वाले फिर अलग हो जाता है मतलब। इसी वजह से उनकी उस बात का बड़ा स्टैंडिंग ऑप्शन मिला हुआ।
चलिए, और किसी को कोई विचार रखना हो रखिएगा, फिर तो मैंने तो जो रखने रख दिए, बाकी तो हमारे बागी जी इसको समाप्त करेंगे करेंगे। और आपके अंदर तो है ही वो, मैं अक्सर कहता हूँ आपके लिए कीन ऑब्जर्वर भी है, कीन लिसनर भी है, कीन थिंकर भी है। आप बहुत लंबे समय से कहता आ रहा हूँ आपके लिए।
Thank you sir, धन्यवाद।
लेकिन जो, लेकिन, लेकिन जो जो कहानियां बताई चर्च वाली और, अ, डाइनिंग टेबल वाली, गजब, बहुत ही गजब।
गजब गजब गजब।
मतलब कि ये, ये तो ऐसा, ऐसा है कि बहुत व्यवहारिक है और परिवारों में होता है ऐसा।
हम्म।
बहुत ही इतनी, अ, इससे लर्निंग है लाइफ की मिलती है। और ये पल पल पे आता है, आप क्या माहौल, कैसे एटीट्यूड, कैसे माहौल ही घर का बदल जाता है। ये सबके साथ ऐसा हुआ होगा। हम अगर विचार करें तो कई इंसिडेंट्स ऐसे होते हैं जीवन में कि हम अगर नहीं ये कर देते तो बात ही और हो जाती। बहुत ही बहुत ही।
आज आप टह-, आज आप टहल रहे हैं लगता है, मेरे कहा बैठे नहीं है लगता है।
आपने मैंने जाना है अभी कहीं, बस निकलना था, हाँ, तैयार होना
अच्छा चलो चलो
तैयार हो रहे।
बस, तैयार होना था।
चलिए चलिए।
<laughs> गोल्फ क्लब जाना था मैं, Delhi golf club.
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल
Ready for the show.
Yes, ready for the show.
बिल्कुल सही बात।
चलिए, बहुत अच्छा उद्बोधन रहा सर। और जैसे कि अभी अरविंद भाई साहब ने वो नैब साहब कह रहे थे ना, कैरेक्टर जो है वो आदमी का अलग होता है, तो उसका शायद मैंने आपको काफी दिन पहले भी एक इंसिडेंट सुनाया था, एक छोटी सी बात थी कि एक बार किसी रेड लाइट एरिया में किसी का मर्डर हो गया और उसकी एक वाइट जो आई विटनेस थी वो एक प्रोस्टिट्यूट थी। जो जिसने मर्डर किया वो बड़ा कोई नामचीन था शहर का। तो जब F I R F I R हो गई तो पता चला कि ये उसकी आई विटनेस वो है। तो अगले दिन वो उसके आदमी वहां पर पहुंचे, उस पे के लिए ये दस हजार रुपए रख अपने पास और कोई भी कुछ पूछे ना तो तू कह दियो मैंने कुछ नहीं देखा। उसने कहा नहीं। अगले दिन वो आदमी खुद गया, वो जो बॉस था जिसने मर्डर किया था, बोले सुन ये पचास हजार रख, आज मैं खुद आया हूं, और यदि कोई तुझे इससे पूछे या पुलिस पूछे या पूछे तो कह दियो कि मैंने कुछ नहीं देखा। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, मैं तो सच ही कहूंगी कि मैंने देखा तुमने उसका मर्डर किया। उसने कहा ले एक लाख रुपए रख और जो मैं कह रहा हूं वो कर, अदरवाइज तू कॉन्सिक्वेंसेस जानती है कि कुछ भी हो सकता है। उसने कहा नहीं, मैं तो जो मैंने देखा है वो कहूंगी। वो बोला तू एक प्रोस्टिट्यूट, तेरी औकात क्या है, तेरा कैरेक्टर क्या है जो तू मेरी बात नहीं मान रही। तो नैब साहब उसने जवाब दिया कि यही तो मेरा कैरेक्टर है, वो तो प्रोफेशन है।
Yes, that is profession.
कैरेक्टर तो मेरा यही है। तो सर स्वामी विवेकानंद विवेकानंद थे, उन्होंने तो कहा था जब तक जीना तब तक सीखना, क्योंकि अनुभव जगत का सबसे सर्वश्रेष्ठ शिक्षक है आदमी।
हम्म।
और वास्तव में फैक्ट है सर, देखिए आप तो आइडियल हैं इस मामले में हमारे, आप रोज कुछ ना कुछ सीखते हैं, आप इसमें आपकी जो गतिविधियां हैं, बहुत सारे काम आपने रिटायरमेंट के बाद शुरू किए हैं, ये आप बताते हैं, आपकी आसक्ति, भक्ति और बहुत सारी चीजें, मतलब डे टू डे इंसिडेंट्स को भी आप किस तरह पिक एंड चूज करके उनमें से पॉजिटिविटी देख लेते हैं, इट्स रियली ग्रेट। और ये तो है ही अरविंद भाई साहब, तो मैं भी बहुत इंस्पायर होता हूँ आपसे। ये बात अलग है कि ये बात आप मेरे बारे में भी कहते रहते हैं।
देखते ही नहीं, दिखा भी देते हैं नेब साहब।
जी नहीं नहीं नहीं, सही बात है, अप्रिशिएट। जैसा कि आपने खुद ये बड़ा एक एपिसोड में या एक उसमें उनके विचारों की अभिव्यक्ति संभव नहीं है, तो इसलिए जो आज आपका उद्बोधन रहा वो बहुत अच्छा रहा, हमने बहुत तन्मयता से सुना और बहुत सुग्राह्य था। एक्चुअली आपकी लैंग्वेज और आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो इतना इजी होता है कि उसमें कोई लब्बो लुबाव की ऐसी कुछ हाइपर वो नहीं होती, तो इसलिए बड़ा आनंद आता है। और अगला उद्बोधन भी आपका जब भी होगा हम आतुरता से उसकी प्रतीक्षा करेंगे। आपका बहुत बहुत आभार।
बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय भागेश शर्मा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय एन के नेब साहब, आपने समय निकाल के समय समय दिया और जूम का विशेष रूप से धन्यवाद कि सब समय के निकाल के समय दिया। और जैसे कि एक विचार के साथ और तीन बार ओम के साथ अपनी बात को समाप्त करते हैं। आज का विचार, जिंदगी जीने के दो साधारण सुनहरी नियम होते हैं। जिंदगी जीने के दो साधारण सुनहरी नियम होते हैं, स्वीकार करना, बदल लेना। स्वीकार करना, बदल लेना। जो उन चीजों को स्वीकार कर लो जिन्हें तुम बदल नहीं सकते, उन चीजों को स्वीकार कर लो जिन्हें तुम बदल नहीं सकते, या उन चीजों को बदल लो जिन्हें तुम स्वीकार नहीं कर सकते। करना इधर है या उधर।
सही बात।
बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ ना कर पाओ तो छोड़ के भाग जाओ,
देखती रहेगी पब्लिक बात वाली।
चलिए, हम्म,
और क्या कर सकते हैं आपका तो।
चलिए चलिए चलिए।
चलिए सर।
आइए तीन बार उनका करते हैं।
ओ
ओ
ओ
ओ
ओ।
ओ
शांति।
शांति
क्या
शांति शांति शांति।
शांति शांति। ओम प्रणाम।
सभी को प्रणाम।
प्रणाम, सबका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सा मा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।